Hi friends, मैं हूँ श्रद्धा एक नए वीडियो के साथ। आज मैं लेके आई हूँ अपना ब्लाउज़ कलेक्शन पार्ट टू। ये है readymade blouse collection वीडियो जिसमें मैं आपके साथ फोर या फोर से फाइव readymade blouse share करूँगी। और अगर आपने इसके पहला वाला मेरा वीडियो नहीं देखा तो उसे ज़रूर जाके देखें कि मैं readymade blouse क्यों ज़्यादा पसंद करती हूँ, उसमें उसकी पूरी दा स्टोरी है, <laughs> दास्ता है। तो आपने पार्ट वन अगर नहीं देखा है तो उसे भी देखें, और अगर, अगर आपने देख रखा है तो आपको पता ही है कि मुझे readymade blouse में ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए, इंट्रो को ज़्यादा बड़ा ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और यहाँ पर मैं सबसे पहले सबसे पहले एक सिलाया हुआ ब्लाउज दिखाऊंगी। बात रेडीमेड की कर रही थी, लेकिन ये है एक रेड कलर का ब्लाउज़ जिसको मैंने इसके पहले वाले पार्ट में दिखाया था कि इसकी स्लीव्स ख़राब हो गई थी। तो यहाँ पर मैं इसको इसलिए दिखा रही हूँ कि इसकी स्लीव मैंने खुद सही कर ली है और मैं पिक्चर्स लगा दूँगी कि ये पहनने के बाद अब सही लगता है, काफ़ी अच्छा लग रहा है पहनने पे। तो एक्चुअली इसकी पफ स्लीव मैंने बनने को दिया था, बट जिसको सिलने को दिया था उनको पफ स्लीव आती नहीं थी या क्या रीज़न था, तो उन्होंने बहुत ही गंदी पफ स्लीव बनाई थी। फिर मैंने इसको खोल के खुद से सही कर लिया। तो इसकी पिक्चर में आप देख सकते हैं कि अब ये अच्छा लग रहा है। तो फिर चलिए बढ़ते हैं अपने ब्लाउज़ मल्टी कलर का ब्लाउज़ दिखाने जा रही हूँ।
यहाँ पर मैं सबसे पहले एक
जैसे मैंने टॉप बना लगभग मिलता जुलता है, ये देखिए। तो ये है एक मल्टी कलर का ब्लाउज़ जिसमें स्लीव्स नहीं आई हुई थी, बहुत छोटी छोटी स्लीव का कपड़ा दिया हुआ था, जो कि मुझे ना ही जो कि मुझे अच्छी नहीं लग रही थी। बहुत छोटी स्लीव्स थी, मैं इतनी छोटी स्लीव्स नहीं पहनती। तो मैंने एक ये नेट की स्लीव्स लगाई है और उन जो स्लीव्स दी हुई थी उसी का बॉर्डर लगा लिया है। लुक एट दिस। और ये पहनने के बाद कैसा लग रहा है आप इसे पिक्चर में देख सकते हैं। सारे ब्लाउज़ की मैं पिक डाल दूंगी कि ये पहनने के बाद कैसे लग रहे हैं। तो यह है मेरा पहला ब्लाउज़ जो कि पीछे से थोड़ा स्टाइलिश सा है। लुक एट दिस, डोरी है नीचे और इनमें सुंदर से फैब्रिक टसल फैब्रिक लटकन लगे हुए हैं। इस तरह के ब्लाउज आप अपने किसी भी प्लेन साड़ी के साथ पहने काफ़ी सुंदर लगेगा। और इसमें इतने सारे कलर दिए हैं कि आपकी बहुत सारी साड़ियों को ये कवर अप करेगा। तो ये था मेरा फर्स्ट ब्लाउज़। बढ़ते हैं सेकंड पे। है प्लेन पिंक कलर का ब्लाउज़, सिंपल सा, बहुत ही बेसिक सा है। बस इसमें जो है पीछे बहुत सारे फैब्रिक टसल लगे हुए हैं, फैब्रिक लटकन लगे हुए हैं। तो ये है ऑप्शन नंबर टू, काफ़ी स्टाइलिश सा है और ये सब के सब रेडीमेड हैं। वो जो मैंने ब्रिक सबका बहुत अच्छा है।
इसके पहले वाला ब्लाउज़ ऑनलाइन बाय किया गया है, ये भी ब्लाउज़ ऑनलाइन ही बाय किया गया है। तो ये है ब्लाउज़ नंबर टू। बढ़ते हैं ऑप्शन नंबर थ्री पे। ऑप्शन नंबर थ्री बहुत ही बेसिक ब्लाउज़ है और ये ब्लाउज़ मार्केट का लिया हुआ है, ये ऑनलाइन नहीं है और ये काफ़ी पहले का है। तो मुझे लग मुझे लग रहा था कि ये मुझे नहीं आता है, फ़ोटो देख रही थी कि डालने के लिए, तो नहीं मिली, तो मैंने सोचा फ़ोटो क्लिक कर लेती हूँ। तो मैंने फ़ोटो क्लिक की तो ये मुझे काफ़ी टाइट आ रहा है, बट इसमें अंदर थैंक गॉड कि इसमें अंदर स्पेस दिया हुआ है जिससे मैं ढीला कर लूँगी। तो ये तो बहुत ही बेसिक है, आप किसी भी साड़ी वाले जो शॉप होते हैं जिनके पास Readymade blouse होते हैं उनके पास आपको ऐसा ब्लाउज़ मिल जाएगा टू हंड्रेड के अंदर। ये मुझे लगता है एक सौ नब्बे या दो सौ का ही था, इससे ज़्यादा नहीं था। फैब्रिक क्वालिटी अच्छी है, बट बट मैंने बहुत इसको ऐसे रगड़ा नहीं है, मतलब मैंने दो चार बार ही, एक दो बार ही, दो चार भी नहीं, एक दो बार ही पहना है। तो अभी फ़िलहाल मेरा तो हो तो गया दो तीन साल का, लेकिन मैंने पहना ही दो तीन बार है, तो इसलिए मेरा तो अच्छा है। ऐसा ब्लाउज़ मोस्टली लेडीज़ों के पास होता है, बहुत ज़्यादा कुछ फैंसी नहीं है, वो काफ़ी सिंपल था। और उसमें स्लीव्स अटैच आई हुई थी, शॉर्ट स्लीव इसमें लगी हुई थी, मैंने लगाई खुद से नहीं है, ये पाइपिंग वगैरह भी लगी हुई है। और इस ब्लाउज़ की एक चीज़ बहुत अच्छी है, इसमें जो अंदर का अस्तर है ना बहुत अच्छा लगा है, मैं बहुत अच्छी क्वालिटी का लगा है। मैंने बढ़ते हैं नेक्स्ट ब्लाउज़ पे। ये है ब्लाउज़ नंबर थर्ड, जो कि है मेरा फेवरेट कलर की है नेवी ब्लू कलर का, और ये कलर मुझे बड़ा पसंद है। और ये कलर मुझे ऐसा लगता है बहुत सारे साड़ियों के साथ जाएगा। ये कलर ऐसा है जो किसी के साथ बहुत आसानी से मिक्स एंड मैच हो जाता है। और मैंने ये ब्लाउज़ पे अपनी सारी साड़ियाँ पहने, ऐसे मैंने दो वीडियो बनाए हैं, दोनों की लिंक मैं शेयर कर दूँगी, दोनों की लिंक मैं शेयर कर दूँगी, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं। उसमें मैंने तीन कलर ऐसे ऑप्शन बताए हैं कि जिनसे आप अपनी सारी साड़ियाँ पहन सकते हैं, तो उनमें आपको ये ब्लाउज़ भी देखने को मिल जाएंगे। और अगर आपने वो वीडियो देखा है तो आपने इनमें से एक दो ब्लाउज़ देखे भी होंगे। ऑप्शन नंबर फाइव सिर्फ और सिर्फ दिखाने के लिए शेयर कर रही हूँ, मैं इसको नहीं पहनती, मैंने पता नहीं किस शौक में ले लिया था और ये दुकान का ख़रीदा हुआ है, मेरी मैंने इसे पहना नहीं है। बड़ा ही सुंदर है, पूरा मोतियों का है, महंगा भी था। मतलब ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें मैंने पैसे फंसाने के बाद नहीं पहने, तो ये एक बार मैंने पहना है और शायद उसकी पिक होगी तो मैं शेयर कर दूँगी, अदरवाइज़ मेरे पास इसकी पिक नहीं है। बट इसको मैं रख रखी हूँ, मैंने मतलब इसको मैं ऐसे रखी हूँ संभाल के, ताकि ये मुझे याद दिलाए कि ऐसी कुछ बेवकूफ़ियाँ होती हैं जो एक्साइटमेंट में हो जाती हैं। <laughs> इसका मतलब ये ये देख के मुझे बड़ा अच्छा लगा कि अरे वाह, मोती वाला ब्लाउज़ है, किसी भी साड़ी को और हैवी लुक देगा। बट पहनने के बाद इसका लुक अच्छा नहीं आया, पहनने के बाद इसकी फिटिंग अच्छी नहीं आई तो I don't like this blouse and एक दो बार पहना है कुल मिला के फ़िलहाल बस तो मुझे ये अच्छा नहीं लगा। बट फिर भी मैंने शेयर कर दिया कि तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का वीडियो जिसमें मैंने आपके साथ फाइव ब्लाउज शेयर किए हैं, जिसमें से चार मेरे फेवरेट हैं, बहुत ही ज़्यादा मुझे पसंद है। एक मुझे नहीं पसंद बट उसको इसलिए मैंने शेयर किया कि ऐसी गलतियाँ जैसे होती हैं नॉर्मली सबसे कभी कभी कुछ चीज़ें एक्साइटमेंट में ख़रीद ली जाती हैं और वो किसी काम की नहीं होती। और इसको मैंने अपने पास रख भी इसलिए रखा है ताकि ये मुझे याद दिलाएँ कि ऐसी गलतियों से बचना है, डिस्कार्ड नहीं किया मैंने इसे। तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा और कौन सा ब्लाउज़ आपको पसंद आया ये कमेंट करके ज़रूर व ज़रूर बताएँ। और मेरा ब्लाउज़ कलेक्शन कैसा लगा आप ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। पार्ट वन भी ज़रूर देख लें और ये था पार्ट टू।